नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। Darbhanga के एडीएम जो कि आपदा प्रबंध अधिकारी अनिल कुमार के यहाँ पर छापेमारी की गई और वहाँ पर लाखों की संपत्ति जब्त की गई है। आपको बता दें कि लगातार सरकार जो है ऐसे प्रशासनिक अधिकारी पर सिकंजा कस रही है जिसके यहाँ उसे शक है कि भ्रष्टाचार में वो संलिप्त है और आय से अधिक संपत्ति है। ऐसे में अब जो है गाज एडीएम के घर पर गिरी है, उनके ऊपर गिरी है और कल जो है पूरे दिन छापेमारी की गई, उसमें कई ऐसे सुराग सामने निकल कर आए जिससे ये पता चला कि वो किस तरह भ्रष्टाचार के कामों में संलिप्त है और आय से अधिक संपत्ति उन्होंने जमा कर ली है। चलिए विस्तार से आपको इसकी पूरी जानकारी देते हैं कि छापेमारी के दौरान क्या कुछ सामने निकल कर आया, क्या-क्या चीजें मिली हैं और कितने लाखों के वो जो भ्रष्टाचार के पैसे हैं उनके घर से और उनके बैंक अकाउंट से मिले हुए हैं। Darbhanga के एडीएम अनिल कुमार सिन्हा ने चार ठिकानों को आप आर्थिक अपराध इकाई की टीम ने गुरुवार को पूरे दिन खंगाला। दिन भर की जांच के बाद ईओयू के हाथ उनके काले कारनामों के ठोस सबूत लगे हैं, जिससे पता चलता है कि वर्तमान पोस्टिंग से पहले औरंगाबाद की पोस्टिंग के दौरान उन्होंने किस कदर भ्रष्टाचार किया, कैसे उन्होंने सरकारी आदमी के अलावा बालू माफियाओं का साथ दिया और उनसे लाखों रुपए कमाए हैं। आपको बता दें कि Darbhanga से पहले ये एडीएम जो है वो औरंगाबाद में पोस्टिंग थी उनकी और उनसे जुड़े भी कई साक्ष्य सामने आए हैं। जी हाँ, कई भ्रष्टाचार के ऐसे कागजात सामने आए हैं ए ईओयू के पास, जिसमें ये पता लग रहा है कि किस तरह उन्होंने भ्रष्टाचार किया है और बालू माफियाओं का साथ दिया है। हालांकि आपको बता दें कि शराबबंदी कानून और बालू माफियाओं पर सरकार लगातार नजरें बनाई हुई है, ऐसे लोगों की सूचीबद्ध किया जा रहा है और लगातार उनके घर पर छापेमारी की जा रही है। ऐसे में अब जो है गाज अनिल कुमार सिन्हा के ऊपर गिरी है, अब कार्रवाई होनी है। ईओयू की जांच में कई बैंक अकाउंट्स के डिटेल मिले हैं। अनिल कुमार सिन्हा की पत्नी के नाम के जितने भी अकाउंट थे सबको खंगाला गया। उसमें हाल के दिनों में कुल 36 लाख रुपए जमा किए गए हैं, जबकि 10 नए अकाउंट भी हाल के दिनों में ही खुलवाए गए थे। इन अकाउंट में 10 लाख रुपए कैश जमा है, यानी बैंक अकाउंट में कुल 46 लाख रुपए कैश मिले हैं। ईओयू के एडीजी नैयर हसनैन खान के अनुसार बैंक डिटेल को खंगालने पर पता चला है कि इसके अकाउंट के जरिए बड़े स्तर पर पैसों का लेन देन हुआ है। एडीएम ने अपनी पत्नी के नाम पर फुलवारी शरीफ के मोहम्मदपुर में जमीन का दो प्लॉट खरीदा था। इस जमीन की कीमत लाखों में है। आपको बता दें कि जब भी ऐसे अधिकारी की जो है उसके ऊपर गांच गिरती है, पता करवाया जाता है, तो जितने भी हमने खबरें दिखाई आपको उसमें आय से अधिक संपत्ति होती है और कई सारे प्लॉट जो लाखों करोड़ों को होते हैं वो खरीद कर अपने परिवार के नाम पर रख लिया जाता है। ऐसे में जो है लगातार सरकार ऐसे लोगों पर नजरें बनाई हुई हैं और अब अनिल कुमार पर देखनी है कि किस तरह की कार्रवाई होनी है। ईओयू की टीम जो है लगातार छापेमारी कर रही थी। ऐसे में कई साक्ष्य उनके हाथों में मिली है। अब जो है गांच गिरेगी, ऐसे अधिकारियों को सूचीबद्ध किया गया है, लगातार नजरें बनाई जा रही हैं। ऐसे में कई और भी नाम आगे अब सामने निकल कर आएंगे। हमने आपको कल भी एक खबर दिखाई थी कि किस तरह जो है लाखों की कमाई कर मोतिहारी के जो अधीक्षक थे उन पर गाज गिरी थी, छापेमारी की गई थी। उनके तीन ठिकानों पर छापेमारी हुई और कई ऐसे साक्ष्य सामने निकल कर आए जो गैर कानूनी थे और भ्रष्टाचार के मामले में वो पूरी तरह संलिप्त है, इसका जो है साक्ष्य सामने आया था। इसी तरह अनिल कुमार सिन्हा ने खुद के नाम पर भी Patna के गोला रोड के रुद्र रेजिडेंसी नाम के अपार्टमेंट में एक फ्लैट खरीदा है, जिसे छत्तीस लाख संतावन हजार आठ सौ छियासी रुपए हैं। अगर हम सैलरी की बात करें तो सैलरी इतनी ज्यादा नहीं है जितने इनके पास संपत्ति है। जी हाँ, आय से अधिक संपत्ति का मामला भी इन पर दर्ज होगा, क्योंकि लाखों की संपत्ति अब जो है इनके आवास से मौजूद हुई है। कागजात और वैसे तमाम जो जानकारियां मिली हैं उसके अनुसार जो है अब इन पर काफ़ी सख्त कार्रवाई सरकार करने वाली है। अनिल कुमार सिन्हा को सरकारी नौकरी करते हुए करीब 21 साल हो गए हैं। बिहार प्रशासनिक सेवा के तहत साल 2000 में इन्होंने सरकारी नौकरी को ज्वाइन की थी। Darbhanga से पहले रोहतास, छपरा और फिर औरंगाबाद में इनकी पोस्टिंग रही है। ईओयू का दावा है कि सरकारी पद पर काम करने के दौरान इन्होंने खूब काली कमाई की है। सैलरी के साथ साथ दूसरे तरीकों से एक करोड़ अट्ठासी लाख पिचासी हजार रुपए की आमदनी की है। इसमें उन्होंने अब तक छियालीस लाख उनसठ हजार नौ सौ बावन रुपए खर्च भी किए हैं। इनकी कुल चल संपत्ति बावन लाख दस हजार सात सौ रुपए की मिली है, जबकि कुल परिसंपत्ति अठासी लाख छियासी हजार पाँच सौ छियासी रुपए की मिली है। कुल मिलाकर आय में पचपन लाख तीन हजार पाँच सौ चौरासी रुपए की परिसंपत्ति पाई गई है। तो देखिए कि कितना बड़ा आंकड़ा जो है यहाँ पर सामने आया जब कार्रवाई की गई। ऐसे कई अफसर हैं अभी जिन पर गांच गिरेगी। लगातार जो है हमने आपको पहले भी बताया कि सरकार नजरें बनाई हुई हैं, लगातार छापेमारी की जा रही है। ऐसे कई तमाम खबरें हमने आप तक पहुंचाई है जिसमें ये बताया है कि किस तरह ये अधिकारी ऊपर से तो सरकारी काम करते हैं, प्रशासन प्रशासनिक सेवा देते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर ये काली कमाई करते हैं और भ्रष्टाचार में संलिप्त रहते हैं। और सरकार जो है, नीतीश सरकार की अगर हम बात करें तो ये लगातार जो है जीरो टॉलरेंस पर काम कर रही है और अब जाकर ऐसे लोगों का सफाया करने में सरकार जुट गई है। आगे देखना है कि किस तरह की कार्रवाई अब ऐसे अफसरों पर होनी है। अब आपको क्या लगता है, आप भी अपने सुझाव हमें कमेंट के जरिए दीजिए। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और ऐसे अन्य तमाम खबरों के लिए बने रहें The India Top के साथ। धन्यवाद।